जी सर, सबसे पहले तो मैं आपका न्यूज़ चैनल का धन्यवाद करना चाहता हूं जो आपने इतनी तपती धूप में आपने आकर हमारे को कवरेज किया और हमारी बात को आगे तक सिरे सरकार तक आपने पहुंचाया। आपका तहे दिल से धन्यवाद। दूसरा ये है कि हमारी जो ठेके की मांग है वो पिछले साल 2022 नवंबर 2022 से है, क्योंकि जो ये हरिजन बस्ती है, ये हरिजन बस्ती पिछले सात आठ साल से इस ठेके से परेशान है। और मैं खुद भी दारू नहीं पीता और मैं नशे के खिलाफ मैंने अपना वो मुहिम भी चला रखी है पूरे गांव में। सुल्फा भी यहाँ चलता है, वो सुल्फा तकरीबन 50% कवर हुआ है। मैं यहाँ रातों रात रेड मार के घूमा हूँ, हर जगह इंसान को पकड़ा है। अभी फ़िलहाल ठेके की जो समस्या है वो समस्या को लेकर मैंने उन्नीस दिसंबर को पहला मेरा प्रस्ताव ठेके का ही था, सरपंच बनते ही उन्नीस दिसंबर को प्रस्ताव कर दिया था। प्रस्ताव करने के बाद में फिर मैंने दिसंबर में एक लास्ट दिसंबर में एक रिमाइंडर दिया, फिर मैंने फरवरी में एक रिमाइंडर दिया, फिर मैंने मार्च में एक रिमाइंडर दिया, फिर मैंने अप्रैल में एक रिमाइंडर दिया। मेरे पास चार रिमाइंडर हैं, बीडीओ के माध्यम से, डीसी साहब के माध्यम से, और यहाँ तक कि एक्साइज कमिश्नर ने मुझे बुलाया था चिट्ठी भेज के। मैं एक्साइज कमिश्नर के पास गया तो उन्होंने मुझे बताया कि भाई ठेके तो उठना मुश्किल नहीं है, मतलब ग्राम सभा का प्रस्ताव होना चाहिए। और मैं मेरे पास ग्राम सभा का, देखो मेरी ये गलती लगा लो या मुझे पता नहीं था, एक्चुअली मेरे पास कोई चिट्ठी नहीं थी कि ग्राम सभा का प्रस्ताव होना चाहिए था। फिर भी ग्राम सभा का प्रस्ताव मैं कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उसके अंदर दस परसेंट साइन चाहिए। गांव फिफ्टी परसेंट सिग्नेचर करने के लिए तैयार है, क्योंकि गांव बुरी तरह से परेशान है इस ठेके से। उसके बाद में उन्होंने बोला था कि आपके वो जो केस होते हैं ना गांव के अंदर अवैध दारू के, वो नहीं होने चाहिए। वो केस ऑलरेडी होते हैं क्योंकि ठेकेदार बनवा देते हैं केस से, तो, तो वो केस ऑलरेडी हैं, वो शर्त हम पूरी नहीं कर सकते। लेकिन बात आती है यहाँ शांति की, यहाँ शांति भंग हो रखी है। यहाँ जो हालत है जर्जर हालत है। यहाँ ये जो मेन रास्ता है ना, ये पूरा गांव का एंट्रेंस है और यहाँ लावन को रास्ता जाता है, भगडाना को रास्ता जाता है, आम रास्ता है ये। यहाँ पर लोग नंगे पड़े रहते हैं, जो कि ये जब आते मैं आप मीडिया के माध्यम से नहीं बोलनी चाहिए, कपड़े उतारे पड़े रहते हैं, आपस में माँ बहन की गाली गलौज करते हैं। यहाँ हमारी बहन बेटियाँ जाती हैं, उनके लिए ये बहुत परेशानी का जो रास्ता है। अभी जो ठेकेदारों को बताया, मैंने तुरंत बता दिया था ठेकेदारों को कि भाई ये जो आपका ठेका है ये अगली बार मत छुड़वाना, क्योंकि ठेके का दिक्कत है, बार बार हर आदमी ठेके के लिए कह रहा है अगली बार इसको नहीं छुड़वाना, लेकिन फिर भी जैसे उन्होंने छुड़वा लिया। तो हमने मंगलवार को डीसी साहब को ज्ञापन दिया था, करीब तीन सौ लोग गए थे, लेडीज गई थी, डीसी साहब को ज्ञापन दे दिया और हमने वीडियो के माध्यम से बता दिया। अभी मेरे पास एसडीएम साहब का फ़ोन आया था, बीडीओ साहब का फ़ोन आया था, उन्होंने बोला है कि भाई इसके लिए हम कोशिश करेंगे। भाई अब तो इन्होंने छुड़वा लिया, लाइसेंस है। देखो सर, मैं तो ये कहता हूँ रेवेन्यू ही सब कुछ नहीं होता, सरकार के लिए पैसा सब कुछ नहीं होता। हमारा परिवार, गांव और बहन बेटियां, इनको सुरक्षित रखना भी हमारा ही काम है। और गांव ने मुझे चुना है तो कुछ सोच समझ के चुना है सर। मैं बिल्कुल नशे के खिलाफ हूं और ये ठेका बिल्कुल किसी भी हालत में यहाँ नहीं रहना चाहिए।
तो जो है ये एक बस्ती है, इसकी समस्या है या और दूसरे साथी गांव के जो और है ग्रामीण वो भी इनके साथ ही हैं?
सर एक्चुअली तो ये आधे से ज़्यादा गांव की समस्या है, क्योंकि कोई नहीं चाहता, हमारी माँ हमारी बहन नहीं चाहती कि मेरा भाई घर दारू पी के आके यहाँ वो झगड़ा करे।
जी।
कोई पत्नी नहीं चाहती कि मेरा पति आके यहाँ दारू पी के झगड़ा करे। गांव की पूरे की समस्या है, लेकिन हरिजन बस्ती की इसलिए समस्या है कि यहाँ ये देखो घर हैं आसपास सारे के सारे, ये सारे हरिजन बस्ती के बिल्कुल घर के सामने ठेका खुला हुआ है, तो यहाँ इनकी इसलिए ज़्यादा दिक्कत है कि हरिजन बस्ती के बीच में खुला हुआ है।
अब ये जो ठेका ये है किसका?
ये ठेकेदार तो कोई और हैं, लेकिन चलाते गांव वाले हैं। कोई एस एस वाइन के नाम से है, कोई संदीप सिंह है घसोला से, और ये गांव वाले चलाते हैं।
अच्छा, गांव वाले चला।
गांव वालों से गुजारिश कर चुका है, मैंने हाथ जोड़ के सबसे कह दिया।
अच्छा।
अब देखो सर, मानना तो उनकी फर्ज है, हमारा काम प्रशासन तक पहुंचना, हमारी बात प्रशासन तक पहुंचाना। हमने वीडियो के माध्यम से, एस एसडीएम के माध्यम से और बीडीपीओ के माध्यम से, यहाँ तक कि एक्साइज कमिश्नर अशोक कुमार मीणा से भी मैं मिला हूँ। मैंने अपनी कार्रवाई कंप्लीट कर रखी है, लेकिन यहाँ तक अब कोई सुनवाई नहीं हो रही सर।
अच्छा। कानूनन प्रक्रिया में एक सबसे अहम महत्वपूर्ण जो स्टेप होता है वो होता है कि 10% लोग अगर साइन कर दे तो क्या वो आपने करवा लिया?
सर 50% साइन करवा लिए मैंने, हाँ।
50%।
लेकिन अब जो ये प्रक्रिया है, अगली प्रक्रिया फिर एक साल बाद ही होगी, वो तो नवंबर में होनी है।
हम्म, हम्म।
मैं ये कार्रवाई कर चुका हूँ, डीसी एसडीएम से हम मिल लिए, एसडीएम साहब को बता दिया, डीसी साहब को हमने ज्ञापन दे दिया।
डीसीएस डीएम से भी मिले आप लोग? हम्म, हम्म।
हम मंगलवार को डीसी साहब ने दरबार लगाया था, दरबार में हमने अपनी गुहार लगाई थी और उन्होंने हमें दो दिन का टाइम दिया था। आज चार दिन हो गए सर,
आज 4 दिन हो गए, फिर आप लोग धरने पर बैठ गए।
धरना स्टार्ट हो गया सर।
अभी धरने पर बैठे हैं, ठेके के सामने ही बैठे हैं।
जी सर।
अच्छा, तो कब तक बैठे हैं यहाँ पर?
देखिए सर, प्रशासन यहाँ हमें आके आश्वासन दे आके भाई मंगलवार को या बुधवार को या संडे को, जो भी हमें टाइम दे, उतना मतलब हम एडजस्ट कर सकते हैं, नहीं तो ये धरना चलेगा।
अभी, अभी तक कोई पुलिस या कोई भी प्रशासन विभाग
पुलिस आई थी, पुलिस ने ये बताया था कि भाई इन्होंने लाइसेंस वगैरह ले रखा है, भाई ये तो चलाएंगे, या फिर आप अपनी और कोई कार्रवाई, आप डीसी साहब के पास चले जाओ। तो आज डीसी साहब भी नहीं है, चंडीगढ़ गए हुए हैं, तो अब जाएं तो फिलहाल कहाँ जाएं, दो दिन छुट्टी।
आप लोग धरने पर बैठे हैं, लेकिन इसी ठेके की अगर हम बात करें तो, तो शिफ्ट होने की बात हो रही थी।
इसको शिफ्ट करने के लिए हरिजन बस्ती के जस्ट बगल में ये दूसरा ठेका रखने की कर रहे थे, लेकिन वहाँ भी ऑब्जेक्शन है कि ये बिल्कुल नज़दीकी है, वहाँ भी जाएंगे तो फिर
अच्छा, मतलब समस्या जो की तो रहेगी।
हाँ वो जो की तो ही रहेगी जी।
समस्या जो की त्यों रहेगी।
यहाँ से उठा के पीछे रख रहे हैं, यहाँ से उठा के जी पीछे रख रहे हैं।
जी सर।
ठीक है।